भारतीय सेना अमेरिका से उनतालीस अपाचे हेलिकॉप्टर खरीदने की मांग रक्षा मंत्री अरुण जेटली के साथ होने वाली बैठक में रखेगी। अपाचे हेलिकॉप्टर की उनतालीस यूनिट की खरीदारी का कुल खर्चा लगभग बारह हज़ार करोड़ रुपए तक आ सकता है। दरअसल आर्मी के उच्च स्तरीय सूत्रों ने रिपोर्टर को बताया कि पाकिस्तान और चीन की सीमाओं में अपनी फायर पावर बढ़ाने के लिए अपाचे हेलिकॉप्टर की ज़रूरत है। सेना से जुड़े सूत्रों के मुताबिक वायुसेना ने हाल ही में 22 हेलिकॉप्टर की खरीदारी का कॉन्ट्रैक्ट तैयार कर लिया है। हालाँकि इन हेलिकॉप्टर का कंट्रोल किसके पास हो, इसे लेकर एयरफोर्स और थल सेना के बीच खींचतान जारी है। सेना से जुड़े सूत्रों के मुताबिक इन हेलिकॉप्टर को तीन स्क्वाड्रन में बांटा जाएगा। हर एक स्क्वाड्रन में 10 हेलिकॉप्टर होंगे, जिन्हें पाकिस्तान और चीन की बॉर्डर पर तैनात किया जाएगा। भारतीय सेना फॉरेन मिलिट्री सेल्स के ज़रिए अमेरिका से अपाचे हेलिकॉप्टर खरीदना चाहती है। इन हेलीकॉप्टरों को दुनिया का सबसे घातक हेलीकॉप्टर बताया जाता है। ये सभी मौसमों में दिन रात सक्रिय रहने की क्षमता वाले स्टील्थ हेलीकॉप्टर कहे जाते हैं। यानी दुश्मन देश की सीमा के अंदर उड़ान के दौरान उनकी निगाह इन पर नहीं जा सकेगी। युद्ध का पासा पलटने की क्षमता वाले इन हेलीकॉप्टरों में लेजर और इंफ्रारेड सिस्टम के अलावा अत्यधिक घातक हेल फायर मिसाइल लगे होते हैं। सेना का मानना है कि युद्ध के दौरान वायुसेना के मुकाबले थल सेना के अपने फ्लाइंग ऑफिसर उनकी मदद में ज़्यादा कारगर साबित होंगे। दरअसल थल सेना के ऑफिसर ज़मीन में होने वाले युद्ध को ज़्यादा बेहतर तरीके से समझते हैं। वहीं एक आर्मी ऑफिसर के मुताबिक वायुसेना इन हेलीकॉप्टरों को सेना के साथ शेयर नहीं करना चाहती है। आर्मी ऑफिसर के मुताबिक हमने वायुसेना से 22 अपाचे हेलिकॉप्टर थल सेना को देने की मांग रखी थी, लेकिन उन्होंने इसे मानने से इनकार कर दिया। इसके अलावा 50-50 शेयरिंग पर भी वायुसेना तैयार नहीं है। साल 2012 में तत्कालीन राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार शिवशंकर मेनन के फैसले के मुताबिक आगे के सभी लड़ाकू विमानों की खरीदारी केवल थल सेना के लिए होगी। हालाँकि वायुसेना का मानना है कि अपाचे की खरीदारी की प्रोसेस साल 2012 से पहले शुरू हो गई थी। रूसी मी 25 और मी 35 के दो स्क्वाड्रन का संचालन पहले से ही वायुसेना के पास है। वहीं director general of military operation की स्टडी के मुताबिक आर्मी को इस वक्त अपाचे हेलिकॉप्टर के तीन स्क्वाड्रन की ज़रूरत है। हर स्क्वाड्रन में कम से कम तीन हेलिकॉप्टर होने चाहिए। वहीं हर स्क्वाड्रन में तीन हेलिकॉप्टर रिज़र्व में होने चाहिए।